इंडोमेट्रियोसिस का मतलब क्या है? क्यों होता है? इस पर बहुत सारे तर्क वितर्क है लेकिन जरूरी है ये समझना कि अगर ये वाला हिस्सा जो डामर की तरह चिकास वाला होता है ये अगर पेट के अंदर चला जाए तो इससे दो चीज़े होती है एक कि जहां पर वो है वो अपने बीज जो नॉर्मली गर्ब नली में जाता है उसे जाने नहीं देता इस वज़े से बच्चा नहीं होता तो इनफर्टिलिटी का डायरेक्ट कारण ये बन सकता है कि भाई वो बीज को अपनी तरफ खीच लेता है दूसरा हो सकता है कि उसके अंदर ऐसी कोई चीज़े बदल जाती है जिसकी वज़े से एक आतंक की तरह तईयार हो जाता है वो आतंक गर्भ थैली को अपना काम करने नहीं देता है अब तीसरी चीज ये होती कि ये जो एंडोमेट्रियोसिस है वो चिकास वाली चीज है जैसा मैंने बताया है जब मासिक आ जाती है बहन की तब उस वक्त पे वो जो है वो अपनी तरफ मैगनिट की तरफ शरीर के और हिस्सों को मतलब पीट के अंदर के हिस्सों को कीच लेता और उसे चिपका देता है तो तीन तरह से ये इन्डोमेट्रियोसिस हमें तकलीव दो फो वो धीमे बिमारी है हम कहेंगे वंदेत्व की वो बढ़ती हुई देखते हैं हम लोग अच्छी बात तो यह है कि अगर सही वक्त पे इसे जाचा गया परखा गया तो इस पर इलाज भी किया जा सकता है